कि क्या लोग यहांपि देखी मुझे डुप्लिके вып करना है यहां पर द्यान करना है दूप्लिकेट में अबर करना है डूपलिकेट में कभी कभी आपको और millimeterぎ में अब है तो मुझे करना पड़ेगा आपने क्या किया थादि द्यान दीजय का इसको अब अपको कभी कभी errors आती है मैं आपको बताता हूं यह शुड़न डिटेल है अब यह शुड़न डिटेल में आपने क्या किया यह नियू पेक है तो कभी को भी देखए मेरे पास अभी तक एक ही आप के पास require फिल्ट की अभी मेरे पास कितने required फिल्ट है धहन देजिएगा दो required तो मुझे धान देजएगा तो यह मेरी excel मैं थोड़ी देर के लिए इसको को डिलिट कर देता हूँ उट है आ हाख अ है हाँ है चलिए तो यह मेरा डेटा है अब यह डेटा मुझे मुझे लोड करना है कहां पर मुझे लोड करना है किसके अंदर डेटा लोडर के तो लेकिन यहां पर रूल क्या होता है सबसे पहले चेक करना पड़ता है आपको डेटा लोडर में डेटा लोड करते वक्त कि मुझे रिक्वाइड फिल्ड होती है तो मेरे पास दो लेकिन मोबाइल नंबर मेरा रिक्वाइड फिल्ड है तु भी नहीं डाला तो मुझे यहां पर एरर आ जाती है रेकॉर्डिंग नहीं किया इसलिए मैं आपको बता रहो तो हम लोग क्या पर जाते हैं यहां पर जाते हैं हम लोग इंसर्ट में जाते हैं हम लोग दम भी हो प्रि अश्टैल लेति अचया हैं तर फिल्द णाली इन सब्सक्राइव आildo大家 विले पर एक्टन फ्उस रदूमों च्बूल एसको दो न फर यह देखेंगे में इसको मफ करते जाएंगे को कि इसको में पर करेंगे अब करते हैं किरेकिन यह पर मैंने दाले नहीं डाली है यह परकार म फिल्ड को करना है तो मुझे दो चीजें करना पढ़ेगा एक तो यहां पर फिल्ड एंड रिलेशन्शिप में जा और आपका जो मुबाइल नंबर रहता है इसको कुलिक करो और इसके अंदर जो आपका एडिट करो और एडिट के बाद आप लोगों के पास यहाँ पे देटा रहता है दैन देजेगा इसको required fill को निकाल दो यह एक option रहता है आपको required fill वैसी ही रखना है तो आपको यहाँ जाना पड़ेगा और यहाँ पे आप लोगों को एक नया control V यहाँ या अट्रो जेट मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पर mobile नंबर डालना पड़ेगा और यहाँ पर मुझे वैलूइड देना पड़ेगा 12345678910 यह वैलूइड देना पड़ेगा मुझे इसलिए देना पड़ेगा यहाँ पे मैं जास बता रहा हूँ तो mobile नंबर क्योंकि यह required फिल्ड है आपके तो required फिल्ड है मुझे तो देना पड़ेगा यहाँ अब हो सकता है इसके अंदर भी error आ सकती है क्यों यह mobile नंबर को आपने required तो कर लिया duplicate भी किया होंगा तो same number मु नंबर दिया इसमें कभी-कभी आपको error आ सकती है कुण सी रा सकती है वैलिडेशन तो आपने वैलिडेशन लगाया कि मुझे के 10 डिजिटी चाहिए तो आपको यहाँ पे 10 डिजिट देना पड़ेगा या दर्वाइस वैलिडेशन रूल को deactive कर दिया तो यहाँ पे 5 देखना पड़ेगा तो वहाँ बेंसे एरह आती है तो उसको पढ़ लिजेये आपव और पढ़के नहीं कर्या किजेगा आपको यह होता है कि मोबाइल नंबर के उपर अपने रिक्वाइड डाली और यह इसके अंदर आड नहीं किया है इसलिए मुझे इसको एरर आई है कभी-कभी यहाँ पर आपको लिख के आता है एरर ओके स्ञेघुश्ण और आपको जाना पड़ेगा क अंदर और छेक करना पड़ेगा वोगे निकल प्रणन के तो आज्सक्राइब वीडियो में अभी तुरंट बेच देता आपको कोई टेंशन है आज से कोई वर्किंग प्रॉपर वेसे में बेच क्लिक आँगा तुरंट की तुरंट तो अभी अपन जाते है यहाँ पर तो से एक बार अपसट का भी बता देजिए हाँ बताता हूं मैं तो इसको कॉपी कर देंगे हम लोग यहाँ पन कॉपी कर देंगे चलिए यहाँ पर जाओ कभी कभी नहीं आता यह नीचे का नाम नहीं आता तो एक एक पीछे लेकर जाती जाता तो आपको आज आएगा वह जेंडर अभी तो मैंने वैसे की वैसे लिखा इसलिए आ गया हूं और एक मुबाइ प्रोसेसट कर देंगे यह इंपोर्ट हो गया आपको आपका सटैस्पुली चला गया तो अभी अपन डेक्स्ट गेश्च तो यहां पर तो इता क्लिए हो गया अब इंसर्ट डिटा इंपूर्ट का पढ़ना है कि आपको अब संड का अपसर्ट का पढ़ना है ना तो बता देता हूं फट्चे थोड़ा अपना क्लियर हो जाएगा याप तो यहापके देखिए अभी अपसर देखते हैं हम लोग तो यह आपका डेटा है अपसर का मतलब पहले अपडेट भी करवा देता हूं है तो यह आपके पास इसको रिफरेश कर दो को थो भी डेता बोड ज्यादा हो गया भी ति देखिए यह रेक आपने पाप इतता रेकौर्ड आया हूआ धान देजेगा हम ने जो रेकओर्ड फिल अब किया वह देखते हम्लोग आया क्या तो दिक्तले हैं यह अपर नंबर आपका रेकॉर्ड यहांपे आविलेबल से यह यह मैंने बिड़ल नंबर यह दिया ना यह रिकॉर्स अपने पास से अब हुझे अपडेट करना है बाद मैं अपसे भी बढ़ाता हूं और बात मैं यहाँ पर डीटा लूडर का भी देखते हैं आपने पूरा हो जाता है को यहां उसे अब्रॉडियो का जो प्राइब गाव्ब्ट करेगा अपसेट रेगा रूल क्या रहता है कभी भी seller's के अंदर रीखॉर्ड होता है जब बीषम होता तो दिखिए आप लिए भी बावाभम अगरे तो यह अब है गद्रम में आगे बैंको me हम लोग self force के अंदर जब डालते हैं तो यह data आपका self force के अंदर चला गया देखिए यह वाला data है चला गया self force के अंदर तो जब भी self force के अंदर एक data डाओ 10 data जाओ 1 lakh data डाओ या 1 crore data डाओ तो जब भी self force के अंदर जब data store होता है तो उसको एक record ID मिली जाते है तो यह unique record ID होती 18 digit की, यह 18 digit की unique record ID होती है तो यह record ID आपको दी जाती है तो self force के अंदर जो भी data load होता है single data रो, 10 data रो, 1 lakh data रो, या 1 crore data रो, हर एक record को individual हर, एक crore record भी डालाओंगा तो हर एक-एक record को वो क्या करता है record ID जाता है तो यह record एड़ी से indicate होता है कि मेरा यह data जो है आपका cell force के अंदर का है और यह record मेरा बाहर का है यह indicate होता है तो मुझे अभी update करना है तो कभी भी याद दखना update जो data होता है न यह update data हमेशा cell force के अंदर का data होता है insert मतलब क्या आता है बाहर का data डाल रहे हैं लोग अपडेट का मतलब क्या आता है यह पहले सी रिकॉर्ड है 44001 इसके अंदर मुझे कुछ मॉडिपाइड करना है तो मैं यहां पे क्लिक करता हूँ यहां पे एडिट में जाता हूँ और एडिट में जाके मुझे ऐसे लग रहा है यह फॉर्स्ट नेम यहां कोई अपडेट किया जाता है इसको सेव करते हैं अब लोग मुझे को यहां पर हर चीज मोबाइल नंबर यहां पर डाली नहीं आपने अभी आपको मोबाइल नंबर हर इसमें डालना ही पड़ेगा ओके तो मैं इसका रिक्वाइड फिल निकाल देता हूँ यह तो क्या पड़ेगा रिक्वाइड तो मैं निकाल देता हूँ तो अभी मोबाइल नंबर रिक्वाइड हो गया है निकल गया आपका तो यहां पर जाते इसको रिफ्रेश कर देते हैं तो देखिए यहां पर क्या हो गया तो आपका आपका रिक्वाइड आ गया यह तो हमने क्या किय यह record को modified किया update किया तो update हमेशा पुराने record को Salesforce के अंदर के record को update किया जाता अब एक ही record को क्या मुझे पूरे record को update करना है या तो मैं क्या करूंगा पहले यहाँ से record बाहर लेक्षे आउगा तो इसके लिए मैं एक excel file एक open करके आगी है तो अपना एक년 फाइल लेंगे और यह excel file हम क्या करते है पहले Import करते है Export करते डिटा किसे बहेगा आपका आपको या पे ऐसा लिक्की रहेगा ध्यान. देजियागा ज़्यान. अधि को。 अधि के आपको सबसे पहले आज लिक्क्रे रहेगा? आपको के ऐसा लिखा रहेगा आपको मुझे रेकॉड कहा का चाहिए अकाउन का चाहिए कि मुझे सुडेंट डिटेल का चाहिए यस सुडेंट डिटेल स्टुडेंट टाइप को आपको आपको आटोमेटिक लिए आता है तो यहां पर देखिए स्टुडेंट डिटेल यह first name चाहिए लिख हो या पर देखिया आगया आपका और Мिडल नेम चाहिए वह आ जाएगा भास में last name जाहिए यह राजाएगा उसके बाद मुझे Mental चाहिए कि इसको क्लिक करो उसके बाद मुझे email डीट अगले तो वह record आपको मिलता है इसको copy करेंगे हम लोग और copy करेंगे और एक excel file में डाल देंगे यह excel file मेरे पास है इस excel file में उसको रख देता है control भी इसको अच्छी तरह से और यह जो पहला देता है न इसको तो कोई जरूरत नहीं होती इसको डिलीट कर दो अपने इसे ओके यहाप आएगा इसको बराबर रखना है तो आप लोग कर सकते इसको यह आपको रिकार्ड को प्रॉपर में से रखना है तो इसको इस तरह सिस्टेमेटिक रख सकते हैं आपको रखना है तो ऐसा नहीं रखना है तो इस ओके कोई प्रॉब्लम नहीं यह देखें चला यह रिकार्ड आपका है अब यह रिकार्ड को मुझे जो जो मौडिफाइड करना उसके अंदर मैं चेंज कर देता है तो इसको मैंने क्या किया था दान देखेंगे इसको मैंने थोड़ असा सब्सक्राइब को हुए से यह बया है। इस तरह से किया था सिस्ट्मेटिक दिखता है थोड़ा स और कुछ निमस्ते कुछ सिर्फ करेंगी यह मैंने फ्ल्ड से इसको ऐसे रिकीचन किया था और बाकिकी चीच को मैंने इस तरह से यहां पर देखिए और इसको लोग एक कलर देंगे दुसरा कोई छोटा सा कलर इसे नॉर्मल कलर दे देते हैं यह आपका कलर आगे अब मुझे क्या करना है इसके अंदर मुझे चेंजिस करना है देखो ध्यान देनों इसके अंदर मुझे देता हो आपको समझ में आ जाएगा तो यह कलर दिया है मैंने स्वारी चलिए तो यह कलर दे देता हो मतलब यह मैंने अब मुझे लग रहा है कि सर यह भी मेरा गलत है तो यहाँ पर मैं जाता हूँ और यहाँ पर करता हूँ आपको बता रहा हो कि exactly working कैसे होता है आपको जो-जो करना है वह आप लोग क्लिक करो यहाँ पर जाएंगे अपन यह प्लस करके तकर देता हो बता रहा हो कि आपको जा जाएगा तो यह अपडेशन चरहेगा आपका कि यहांने कर दिया है उन्म करना है तो पइले मुझे लेकत तरह लेके आना पड़ता है से बहार और स्को मॉडिफाइड करना पड़ता है और बाद में यह डिता मुझे वापस इंसर्ट करना पड़ता है तो इंसर्ट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे वाहाँ पर जाएंगे यहाँ पर जाएंगे अब और यहाँ पर पोड़िपाइट करना है हम लोग औ्हार क्रेंगे यहां जाते हैं applies define कर लिए आपर यहां करते बाद यह पाढ़न करना है तो अपडेट मैं जाएंगे इसको निकाल लेंगे में लोग और क्या खरूं करें यहां पर पोड़िपाइट है यहां डाल जाये में जाल यह पर जाने के वाद यहां पर पेस्ट करता है, यह आगे आपका डेटा, ओके यह मुझे मॉडिफाइड करना देखते हैं हम लोग यह आप तो इसको हम लोग क्या करते हैं, इसको इंपोर्ट कर देते हैं, यह तो वैसी रहेगा क्योंकि यह उपर का लाइन मैच हुआ है प पर लेटा, हम जाले पर बुटा होगे, चलिए, एक बंद करते हैं, यह रिको रिकॉर्ड है अपना, यह स्टुडेंट रिकॉर्ड है आपका, इसको अल कर देता हूँ, आपका यह तो यह आपर रिकॉर्ड है आपका, देखिए, यह देखो, मॉडिफाइड नहीं हुआ, आपका पॉडिफाइड नहीं हूआ, अभी इसको रिफ्रेज कर दो, तो मॉडिफाइड हो जाएगा, देखिए, नहीं हुआ क्या, पॉडिफाइड क्यों नहीं हुआ, यह वह वहन आपका मॉडिफाइड रिकॉर्ड, अप्डेट किया आपने, है कि नहीं, तो टेक सम टा टाइम लेता है वो, तो टाइम लेगा आपका, देखिए हम लोग ने क्या किया, अपडेट किया, अपडेट करने के बाद यहां पे अकाउंट पे चले गए, शुडल डीटेल में चले गए, और इसके बाद हमने यह जो डिटा मॉडिफाइड करना था, यह मॉडिफाइड मै आपडेट इभी नॅसओं स्कूल जाते हैं देखते हैं आप सब्सक्राइब कुलों पेस्च करते हैं घ्राट को है कि पुराना इक circuit को इंपोर्ट करता हूं, इंपोर्ट करेंगे 30 कि रेकॉर्ड को तो विक रबेखते हैं पहले Roh भुट करते और इस इस तरह सब्ञेब कर सकते हैं अभी किसी को अपसेट करना है मुझे तो मुझे यह पाहले से रिकार्ड यह पुरानी रेकार्ड यह पुराने रेकार्ड तो मुझे लेना पड़ का मतलब क्या हता है पूरार record को modified करेंगे और नय record आडo बी करतेंगे दोनों भी काम करते तो वो प्रसेड़ रहते तो उसको बहुते अपसर्ण प्रसेट तो पहले मुझे क्या करना पड़एगा बहांसे डेटा एक्सपोर्ड में जाना पड़ेगा डेटा एक्सपोर्ड से पूरी लेना पड़ेगा रखा मेरा ओपन्किया हूए तो धेखिये मुझे कुण नहीं चाहिए इसको में डिलीट कर देता हूँ, यह रिकॉर्ड है मेरे पास, यहाँ पर यह रिकॉर्ड को मैं मॉडिफार, मतलब थोड़ा अच्छा बना देता हूँ, मतलब आपको समझ में आ जाएगा, तो यह रिकॉर्ड है आपका, यह रिकॉर्ड है अपका, इत्ता रिकॉर्ड देखिए रहन देजिगा, यह रिकॉर्ड इसको थोड़ा अच्छा बना देते हूँ, आपके, बाद में यह रिकॉर्ड है आपका, मुझे यह रिकॉर्ड रहेगा आपका, इस तरह से आग्या, अब मुझे क्या करना है, अप्सर्ड करना है, अब सब्सक्राप कर हो कि यह मेरा रिकॉर्ड है इसको में modified कर देता हूँ थोड़ा सा बड़ा बना देता हूँ मतलब आपको समझ में आ रहे है। क्लिरिफाइड होगा यह देखिए आपको चलिए अब यह हम लोग क्या है इसको record को modified करते हैं अपडेट करते हैं अब हम लोग तो यह record मेरा update है देखिए अपडेट है record यह आप जाते हैं लोग और इसको हम लोग इस तरह से तो यह मेरा record अपडेट हो गया आपका तो यह record आपका update हो जाएगा आपका इस रिक्लिया मुझे और कुछ मॉडिफाइट करना है तो इसके अंदर मुझे email को कbild करना तो यह कर दिया मैंने इस email को modified करना कर मैंने इस ज्यान दिजीगा और बाद में यह record को आपडेट कर दिया को कि यह record को मैं आपडेट कर दिया अब इसको बोलते हैं पुर्म को update करेंगे और अभी मुझे क्या करना एक नया record इसके अंदर मुझे एक record और क्या करना एड करना है एंटर यह देखिए एक रेकॉर्ड मुझे एड करना है यहाप एक रेकॉर्ड आड कर देते हैं यहाप पर वैशा ली मिदल नेम पन देते हैं धान्दी जेगा यह रेकॉर्ड में आड कर रहा हूं एक्स एक्स वाइज जेड और यह एक रेकॉर्ड आपन एड कर देते हैं यहाप पर शेंड है और यह रहेगे फिमेल और यहाप एपन डाल देते हैं वैशाली एड रेट जीमेल डॉट को पुराने डेका को मॉडिफाइड कर रहा हूं ओके और नाट कर रहा हूं तो इसको बोलते हैं अपसड का मतलब क्या होता है अब डेप्स पुराने करें लिए जाता है तो अब लोग कें अब बेगा this और अभी एँस को यह हärt दो अभी इसको इंसर्ट करेंगे ड Iraqi सब्सक्राइब इस अधियों पर वही चेंज करते हूं, इस्टुडेंट डिटेल में जाता हूं मैं, हम लोग अभी अभी हम लोग जाते हैं तो यहां पर हम लोग जाएंगे और यहां पर जाते हैं तो यहां पर जाते हैं अभी इंपोर्ट करते हैं लोग इंपोर्ट डेटा इंपोर्ट तो हम लोग क्या करेंगे अभी यहां पर अपसर्ट में जाते हैं अपसर्ट में क्या होत को भी चेंज किया जाता और नया record अप्डेट में नहीं नहीं होता है update । क्लिक करेंगे यहां पन copy करेंगे तो यहां पर जाएंगे यहांसे record यह पूरा रेकॉर्ड लेंगे यहां से पूरा रेकॉर्ड लेते हैं जब यह पूरा आपका रेकॉर्ड जित्ता भी है यहां से पूरा पूरा रेकॉर्ड लेना परेगा मुझे किसी भाई नहीं आएगा चली क्या होगा गलती होगी चली यह रेकॉर्ड अपने देख ले दे पूरा पूरा मॉड लेके जाते हैं यह आपका रेकॉर्ड है अपडेट भी रेकॉर्ड है और इंसर्ट भी रेकॉर्ड है इसको कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी और यहां से यहां पे जाते हैं हम लोग और यहां पे यहां पे जाते से कंट्रोल भी करते हैं हम लोग यह record मेरा आ गया यह सेम रहेगा तो इसके में अंदर मैंने modified भी record है देखो modified record है और as well as new record भी है देखो एक ही डाला है मैंने लेकि निव इसको इंपोर्ट कर देते हैं अब इंपोर्ट करने के बाद देखिए आप आ जाएगा तो जो पुराना रेकॉर्ड उसको अपडेट कर देगा और नए record को वह क्या बोला invalid email id को गलत दे रहा है देखो error आ गया error आ गया तो मुझे जाना पड़ेगा वहाँ पे इसको यह कर देंगे इसको वापस से कॉपी करना पड़ेगा मुझे पूरा रेकॉर्ड तो इस तरह से error आती है तो error पढ़ लीजे आप लोग ओके और पढ़ना पड़ता है है लिए से और प्रोड एक्स है जंट्रोल कर देंगे हम लोग और कंट्रोल सी के बाद हम लोग क्या करेंगे इसको वापस यह तो बराबर दिया है मैंने यहाद पर जाएंगे सको अपडेट करते है यहाद देखते हुआँ अप्डेट हुआ होँगा और यह देखू नया record को insert करता है पुरा record को update करता तो आप समझ में आगे अपसर्ट में किसी गज़ कुछ तकलिव कि चलिए समझ में आगे आपको उसके बाद हम लोगों ने देखा हुआ है देखिए next अपने देखा था concept याद आता होगा आपको तो हम लोगों ने निभ कंशेट देखा तहां तो डीटा इंपोर्ट विजाट लिघा हो», अभुट कर रहेता है। सेटअप में जाते हैं मिoli, यहाँ पर रिग कर technically भुट सेटब 4G, और यहा पर सेटब में जाने के बाद यहाँ पर रेता है। ज्यांद दिजिएगा data import wizard इसको click करेंगे इसको click करते हैं हम लोग यहां पे देखिए यह मैंने कल record add किया था या दे किया था अब मुझे नया record add करना तो ज्यांद दिजिएगा नया record करना है तो मुझे सबसे पहले प्रिपेर करना पड़ता है तो मुझे एक नई एक्सेल ओपन करना पड़ेगा यह छोड़ दीजिए मैं इसको थोड़े देर के लिए इसको बन कर देता हूँ don't save don't save clear गया no तो यहां पे मुझे एक नया यह बनाना एक्सेल तो मैं एक्सेल ओपन कर देता हूँ द्यान दिजेगा यह एक्सेल ओपन कर देता हूँ मैं दस मिर्ट में भी क्लियर करवा देता हूँ मतलब यह वीडियो आपको क्लियर हो जाएगी ओके तो यहाँ पे हम लोग देंगे तो यह एक्सेल मैंने क्लियर कर दे यह एक्सेल ले लिए मैंने ओके इसको थोड़ा सा requirement निकाल लिया है तो ctrl c और इसको मैं बंद कर देता हूँ मुझे जरूरत नहीं है इसको ओके तो यहाँ पे मैं उसको add कर देता हूँ वी simple यह मेरा देखिए यहाँ पर है लास्ट नेम यह आपका जेंडर मैं पूरा ही वर्किंग करवा के दे रहा हूँ मतलब कल का जो तकलीफ गया था न वो निकल जाएगा तो यह आपका वर्किंग है ध्यान दीजेगा इसको हम लोग एक्सेल फाइल है आपके इसको सिस्टेमाटिक तरीके से बॉर्डर दे जेते हैं उसके बार इस पूर्म लोग इस तरह से यलो कलर दे जेता हूँ मतलब आपको दिख जाएगे तो यह मेरी फाइल है तो पहले उसने क्या बुलाया यहाँ पर ध्यान दीजेगा अभी मुझ खेम छे फिल्ड यह रहाँ कर सकते दे यहाँ पर अनम्मोर फेल्ड कर सक्ते हैं फेल्ड मतलब आपको बता देता हूँ यह वाली 1 2 3 4 5 6 ख केंदर है यही डो सकते थे शेल्स पूर इंस्पेक्टर के वान टू थी फोर फाइव और एक सिक्स सेवन एड़ करेंगे तो एरर आता था लेकिन सेल्फोर्ट डेटा इंपूर्ट विजाड के अंदर पर कित्ती भी फिल्ड्स एड़ कर सकते है उके उसके बाद सेल्फोर इंस्पेक्टर के अं अंदर मैक्सिमम पास्टो रेकॉर्ड अपन एक साथ लें सब्सक्राइब करना पड़ता है यह डेटा फॉर इंपूर्ट टो डिटाइं डेटा इंपूर्ट विजाड के अंदर अपन जो वर्क करेंगे तो यह फाइल को मुझे पहले सेव करना पड़ता है और सीएस भी फ करता हूँ क्लिक करेंगे तो यहां पर मैं दे देता हूँ फाइल क्या नाम देता हूँ आपड्र इंपूर्ट विजड के यहा अपन दे देते ने डटा मढ़म मी ए और यहां पर देखिए आपके पास机 अलग मोड में आता है है वान। टू और यह उपर एक आता है त्री हम लोग उसको लेना को मा डी लिमिटेड इसको क्लिक करें गरिक होग आपको डे देशने को करेंगे तो दो बार कोस्ते है कैब और एका यसे हो गया मैं आपको यहां душ करना को तो यहां पर द्यान देजेगा तो यह आपका आया होगा कई तो भी यह आपकी एक्सेल फाइल दिख रही है और यह को डेटा इंपोर्ट विजाट शूरंट फाइल यह थोड़ा अलग दिखता है यह देखो यह एक्सेल है यह आपकी इसको में डिलीट कर देता हूं नदबर कंफ्यूज में डोल से चलो मेरे पास यह पहला कमांड वर्क हो गया अब मुझे उसको प्रोसेस करना तो लॉंच करते हैं हम लोग लूंच करने के बाद यहां पर देखे पूश्टा है तो डेटा इंपोर्ट विजाट डेटा इंपोर्ट विजाट जो हता है वह स्टेंडर अबजेट के साथ भी काम करता है लेकिन उसकी रूल्स रहते हैं धान द केंपनिंग मेंबर्स दीज और द फाइव standard object जिसके साथ Data import Deal विजाट करता है कि नहीं वह से पाच हीендक के साथ करना है तो यहां पे इसका बाद करने के बाद यहां पर जितते भी अपने Student Management System के अंदर हमने बनाए हुए Custom Object तो वो सब यहां पर दिख जाएगे तो मुझे Student Data के साथ काम करना है क्लिक करेंगे जैसी क्लिक करेंगे तो वहां पर Insert रहता तो वहां यहां पर मुझे Add करना पड़ता add new data फिलाल इसको छोड़ देते हैं हम लोग बाकी के बाद में देखते हैं यह CSV फाइल में जाते हैं तो यह CSV फाइल में जाएंगे हम लोग यह CSV फाइल में क्लिक करना यहां पर यहां पर क्लिक करेंगे तो चूज फाइल बोलता तो यहां पर क्लिक करेंगे और यहां से आपक आगे इसके वादARS को इंपोर्ट करेंगे इंपोर्ट करने के वाद यह इस तरह से दिखती है आपको कि इस तरह से दिखती है तो मुझे match करना पड़ता है मैंने आपको बता था matching क्या होता है तो यहाँ पे नाम अलग है देखिए first name है wait a minute इसमें first name है लेकिन Salesforce के अंदर नाम कुन से रहता है आपके देखिए Salesforce के अंदर आपको नाम देखना है तो first name का नाम रहता आपका अलग रहता है जान देजिए this is the name यह देखो first name का नाम यह रहता है is it clear तो यह मुझे match करना पड़ता है तो मुझे वहाँ जाना पड़ता है और match करना तो यह change के उपर क्लिक करोगे तो यह ऐसा आता है तो उपर जाओंगे उपर जाने के बाद इसको थोड़ा minimize करोगे और minimize करो और minimize करो तो यह आना चाहिए देखो first name दिया है यहाँ पर first name है map हो रहा है map कर दीजे आप लोग उसके बाद change middle name है आपका यह देखो map हो रहा है वो clicky रहेगा आपका change में अभी नहीं रहेगा यहाँ पर last name उसके बाद email id gender देखते है तो gender कई तो भी नीचे होगा उपर लिखा रहता है gender मतलब नीचे click होगा वो यह देखो gender है map कर देते हम लोग और एक last change कभी कभी नहीं होता है तो यहाँ पर email id change map है map कर देंगे yes map हो गया आपको next करते हम लो next करने के बाद देख लिए उसने 5 फिल्ड को map कि है first name middle name last name gender और email id ओके और उसको पन start import करते हम लो ok करते हम लो तो यहाँ पर आपका record import हो गया देखिए वो बोलेगा कि एक batch है उसकंद्र सव records थे 100% process हो गया आपके इतना time लगा 85 और active process के लिए 41 millisecond होता है तो यहाँ पर वो दिया जाता है देखिए थोड़ा इसको बढ़ा कर देता हो मतलब clear होगा आपको चलिए यह देखिए आप लोग यहाँ पर दिया हुआ है देखो request व्यू रिक्वेस्ट व्यू रिजर्ट यहाँ दिया हुआ हुआ 85 टाइम लगा हुआ 10 रेकॉर्ड प्रोसेस किये उसने तो यह पूरा दिया हुआ है यह आपके completed करके अब मुझे लग रहा है कि कोई कभी तकलिव जाती है यह व्यू इसमें क्लिक करना पड़ता है तो यह जो व्यू रिजल्ट नाम का तो इसमें पूछतेए डिटा इमपोर्ट के अंदर मुझे एरर चेक करना है तो कौन सी फाइल होती है तो उसको बताना पड़ता है यह question आता है व्यू रिजल्ट करके फाइल होती है csv file इसके अंदर लिखा रहेता तो यह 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 तो य रेकॉर्ड लोड नहीं हुआ तो वह आपे दिया जाता है इत्ता क्लियर हुआ कि आपको मुझे बताई तो इस तरह से आपका रेकॉर्ड हो गया अभी हम लोग देखते हैं यहां पर इस्टुडेंट डिटेल के अंदर कि मौनिफाय हुआ है क्या रेकॉर्ड ओल करते हैं अपने एड़ किया न तो अभी फिला लिए देखो कि इत्ता ही रेकॉर्ड है प्रटीवन रेकॉर्ड है तब इसको मॉडिफाइड करते हैं हम लोग वह आ गया होंगा एक टास्क आपको दूँगा आपको करना है वो टास्क ओके यह देखो अभी फोटीवन रेकॉर्ड आ गया पतला पहले से रेकॉर्ड आ गया था वह आप पे तो इस तरह से वह रेकॉ इंपूर्ट में जाते हैं हम लोग डेटा इंपूर्ट में जाते हैं हम लोग ध्यान दीजेगा थोड़ा सा तो देखो पहले डेका टेन का रेकॉर्ड अपने अपडेट किया था आज अपने टेन का रेकॉर्ड अपडेट किया देखो कल पंद्रा तरिक को और यह सोला तर पड़ता है तो अब इसे वक्त आपको यहां से लेकर आना पड़ेगा याद रखिये कैसे करता हूं तो यहां पे जाओंगा मैं एक्सपोर्ट करूंगा सेल फोर्स इंस्पेक्टर कर देंगे यह रिकॉर्ड मेरे पास आ गया इत्ता बड़ा रिकॉर्ड आ गया मैं इसको कॉ करूंगा और एक एक्सेल फाइल पर लेके जाओंगा यह नई एक्सेल फाइल मेंने बना के रखिये द्यान दीजे इसके अंदर लेके जाओगा और इसको मैं पेस्ट कर दूगा इसको पहले इसको मैं डिलीट कर देता हूं द्यान दीजेगा इसको डिलीट कर देंगे हम ल और यह आपका email id यह अपने modified करेंगे इसके record को अच्छा रखना है तो बना सकते हैं बहुत data है अपडेट करें हम लोग बता रहो हो कि तो यहापे हम लोग देखते हैं यहाप पर जाते हैं हम लोग और यह पहली line को अपने cover कर लेते हैं यहलो बाकि की line को आप लोगों को ऐसा color देना है तो दे सकते हैं यह सिर्फ modified कर रहा होने तो बोलेंगे sir कैसे क्या होता है तो just मौडिफाइड इट यह मैंने दे रहा है यह मैंने रेकॉर्ड बना लिया अब मुझे मौडिफाइड करना है यहाँ पर इसको मौडिफाइड करना है तो यहाँ पर मैं देता हूँ है यह रिकौर्ड को में modified करहուँगा इत्ते record देखिए को आना चाहिए और मैं इसको इसको क्रणल रहने चेंज कर देता है तो यह डिटा मेंना record को modified क्रणा इत्ते पूराने record को modified करना पड़ते हैं तो अभी कर दिया, आब मैं इसको CSV फाइल में convert करुंगा, तो देखिये, फाईल में जाता हूँ, इसको save as करता हूँ, इस पे जाता हूँ, डेस्टप पे जाता हूँ, और यहां पे मैं, डेस्टप पे जाता हूँ, और यहां पे मैं दे देता हूँ, modified update data, update student data, द्यान देजेगा यह फाइल है में यह रहता है इसको क्लिक करेंगे और सीएस्वी के इसंदर इसको सेव कर देंगे तो मुझे मैंने क्या किया यह कर देते हैं तो मैंने क्या किया पहले से डेटा ले किया उसके अंदर क्या मौडिफाइड करना तो वह मौडिफाइड किया उ को मुझे modified करना था वह modified हमें तो मैंने self force इंस्पेक्टर से data ले किया excel के अंदर उसके बाद मैं उसको modified किया उसके बाद मैंने उसको save किया CSV फाइल में और मैंने पाइलिस टेप create कर दी अब मैं launch करता हूँ अब मुझे data को update करना है यहाँ पर हम लोग custom में जाएंगे custom object में जाएंगे अब मुझे custom object में जाएंगे किसके साथ मुझे work करना है student detail के साथ work करना तो student detail को click करेंगे हम लोग यह थोड़ा छोटा कर देता हूँ मैं सवका कर देता हूँ यह update कर देंगे यहां पर student detail के साथ जाएंगे हम लोग कहा लिखा है यह student detail के साथ क्लिक कर देंगे यहां पर add need data अब मुझे update existing data करना तो यह update होता है अब update करना है तो मुझे ध्यान देजेगा update करना है तो यह पुराना record यह जो record है ना आपका यह modified किया हुआ यह record और मेरा Salesforce का record मैच होना चाहिए तो मैंने आपको बता आता है तो मैच कैसे होता है कभी भी याद रखेगा फर्स्ट नेम अमन नाम दस बार भी आ सकता है यहां पर एक नंबर रहता है जिसको record यह unique रहती है तो कभी भी मैचिंग करते है ना यूनिक के साथ मैचिंग करना पड़ता है तो मुझे अपने को मैचिंग करना इसके साथ समझ में आ रहा है कि आपको तो मुझे यह record को update करना है Salesforce के अंदर वाइजिंग data import wizard से तो मुझे क्या करना पड़ता है कि यह जो मेरी CSV फाइल है तो इस फाइल से मुझे जो यूनिक होता है यह फिर्स्ट नेम मिडल नेम लास्ट नेम लास्ट नेम इमेल इमेल इसमें यूनिक नेस नहीं है क्योंकि जेंडर में मेल मेल पीमेल प होता है तो यह यूनिक रिकॉर्ड आइडिया आपको वर्क करना पड़ेगा तो मुझे इसके साथ मैच करना पड़ता है तब ही जाके यह वाली फाइल और Salesforce के अंदर की फाइल ओके वह मैच होती है तो यहां पर वह कैसे मैच करते हैं तो यहां पर लिखा हुआ है ध्यान यह मैच बोला आपको यह बैच बाय हम लोग Salesforce.com ID बोलते हैं मतलब वह रहता है आपका यह वाला इसके साथ मैच करते हो यह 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 जो ची रहती है न वह यह रहता है Salesforce.com ID समझ में आ गया कि आपको इतना बताएए मुझे है कि सवन में आ रहा है क्या है कि यह सो कि अपने कॉन सी फाइल ली थी बता क्या नाम तश्का है बताइए रही है कि वो सर book for update लिखाए उपपर मा कौन से जी book for update student data यह कौन सा है यह updating student data क्या सुरी मैंने नाम नहीं लिखा था लिखा तो चली यह फाइल है मेरी पास यह एड़ हो गया मैंने इसको फोन नेक्स करते हैं कि यहां पर दिखो यह इस तरह से मैपिग करना पड़ता है क्योंकि यहां पे जो नाम है वो आलग है और वहां पे नाम अलग रहते तो mapping करना पड़ता है अब लोग मेप पर जाते है यह कब देखता है निए तो इसको छोटा करना पड़ता है छो चोटा किजिए और छोटा किजिए यहां जाता है अब अब देखो मुझे first name के साथ map करना तो यह first name को click करो, और map करो, यह map payments करो आपका निकल जाता है, बाद में यह map करो ऐ बराबर देखके, यह middle name multi name को click करो map करो उसके बाद यह आपका रहेगा, last name, last name के साथ map करो, check करना बराबर, तो यहाँ पर देखिए, नहीं होता हूँगा, तो यह थोड़ा सा, अलग कर सकते, नहीं कर सकते, तो gender है, तो यह gender का आपके नीचे है, जैन जेना, gender की क्लिक करना, और map कर देना, ओके, उसके बाद यह map, यहाँ पर आपका email ID है, तो यहाँ पर कुण add कर देंगे, चलिए, यह हो गया, आपका match हो गया पूरा, तो इसको next करते हैं, छे फिल्ट से यहाँ पर, एक record पर, first name, middle name, last name, gender, email ID, और यहाँ आपका record ID था, तो इसको हम लोग start import करते हैं, यह देखिए, your import has started, लोड करेंगे हम लोग, देखते हैं, तो देखो, यह आपका 10 record आगया आपका, yes, आगया, पूरा success हो गया, अभी देखते हैं हम लोग यह आपके, चेक करते हैं हम लोग, रिफ्रेश करते हैं हम लोग, थोड़ा बढ़ा कर देते हैं, ओके, यहाँ पर अपडेट हुआ, कि रिकॉर्ट ड करने की आता शायद, फोर्स्ट नेम देखो, थोड़ा रिफ्रेश देते हैं हम लोग, हुआ हम लोग, अपडेट हुआ हम लेता है ओके, तो इस तरह से आपका record, अपडेट होता है, तो इस तरह से हम लोग, डेटा को देखो, यहाँ पर लिख्के देखो यहाँ टेखना, अपडेट करके यहाँ पर डेटा इंपूर्ड विजर्ड में देखो तो अभी तीन सैकल आई होंगे आपको थ्री सैकल आई होंगे देखिए यह पहले कल का था यह आज का था दस का और यह देखो अपडेट किया 31 लोगों का रेकॉर्ड इतना क्लियर हुआ कि आपको मुझे ने देखो